माननीय विधायक योगेश शुक्ला जी, विधान परिषद सदस्य श्री मुकेश शर्मा जी, रामचंद्र प्रधान जी, समारोह में उपस्थित भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश के उपाध्यक्ष देवेश कोरे जी, प्रदेश महामंत्री श्री संजय राय जी, महानगर अध्यक्ष श्री आनंद द्विवेदी जी, जिलाध्यक्ष श्री विनय प्रताप सिंह जी, भारतीय जनता पार्टी के लखनऊ के सभी उपस्थित बहनों और भाइयों, आज भारत माता के दो महान सपूतों राष्ट्रपिता महात्मा गांधी और देश के द्वितीय प्रधानमंत्री स्वर्गीय श्री लाल बहादुर शास्त्री जी की पावन जयंती है। इस अवसर पर इन दोनों महापुरुषों की स्मृतियों को नमन करते हुए प्रदेश सरकार और प्रदेशवासियों की ओर से उन्हें विनम्र श्रद्धांजलि अर्पित करता हूं। बहनों और भाइयों, राष्ट्रपिता महात्मा गांधी भारत की आजादी के एक महानायक के रूप में हम सब उनका स्मरण करते हैं, लेकिन केवल आजादी के आंदोलन के महानायक के रूप में नहीं, बल्कि लोकतांत्रिक तरीके से आचार और विचार में बेहतर समन्वय के माध्यम से, स्वदेशी के माध्यम से भारतीय ऋषि परंपरा के मूल्यों और आदर्शों को अंगीकार करते हुए हम भारत की स्वाधीनता के इस आंदोलन को एक नई ऊंचाई तक पहुंचाएंगे। जिन मूल्यों की स्थापना 100 वर्ष पहले राष्ट्रपिता महात्मा गांधी ने की थी, उसका परिणाम हमें 15 अगस्त 1947 में देश की आजादी के रूप में देखने को मिला। राष्ट्रपिता महात्मा गांधी का स्मरण भारत की आजादी के आंदोलन में जिन मूल्यों, जिन आदर्शों को लेकर के उन्होंने अभियान को आगे बढ़ाया था, आज पूरी दुनिया में जहां कहीं भी विश्व मानवता के ऊपर संकट दिखता है, जहां कहीं भी अत्याचार, अन्याय और शोषण से कोई समाज जीने के लिए मजबूर है, उन सब के लिए राष्ट्रपिता महात्मा गांधी के का जीवन एक आदर्श प्रेरणा है। याद करिए, दक्षिण अफ्रीका में जब नेल्सन मंडेला ने वहां के भेदभाव के खिलाफ एक बड़ी लड़ाई प्रारंभ की थी, उनसे पूछा गया कि आखिर आपकी लड़ाई किन मूल्यों को लेकर के है, तो उन्होंने कहा हमारी लड़ाई राष्ट्रपिता महात्मा गांधी के आदर्शों से प्रेरणा लेकर के एक निरंतरता को आगे बढ़ाने वाली है और दक्षिण अफ्रीका को वहां पर रंगभेद के खिलाफ इस आंदोलन को एक नई ऊंचाई तक पहुंचा करके उन्हें स्वतंत्र कराना है और उन्हें सफलता प्राप्त हुई। यानी राष्ट्रपिता महात्मा गांधी दुनिया के अंदर उन सभी लोगों के लिए अगर कहें तो मानवता के वर्तमान में एक बड़े प्रेरणा के केंद्र बिंदु बनकर के राष्ट्रपिता महात्मा गांधी उभरे हैं। लेकिन देश की आजादी के दौरान उन्होंने जिन मूल्यों को आगे बढ़ाया था वह स्वदेशी का था, स्वच्छ का था, स्वावलंबन का था। स्वच्छता कितना महत्वपूर्ण है। स्वच्छ भारत मिशन ने 10 वर्ष के अंदर किए गए, तय की गई उस दूरी को प्राप्त करने के माध्यम से हम देख सकते हैं। स्वच्छता ने लोगों के अंदर एक स्वच्छ जीवन जीने की प्रेरणा दी। UTTAR PRADESH में 2 करोड़ बासठ लाख से अधिक परिवारों को एक एक शौचालय प्राप्त होने पर नारी गरिमा की रक्षा का भी आह्वान किया। अनेक रोजगार के सृजन किए, तो तमाम प्रकार की उन बीमारियों से मुक्ति भी लोगों को प्राप्त हुई जो गंदगी के कारण पैदा होती थी। यानी जीवन जीने के लिए एक माध्यम वह स्वच्छता हो सकती है। यह स्वच्छ भारत मिशन ने हम सबके सामने करके दिखाया। ग्राम स्वराज की परिकल्पना जो राष्ट्रपिता महात्मा गांधी की परिकल्पना थी, आज प्रधानमंत्री मोदी जी के द्वारा आत्मनिर्भर भारत की परिकल्पना को हम सबके सामने, पूरे देशवासियों के सामने रखना यह भारत के अंदर एक नई क्रांति का, नए सृजन करने का एक अभियान है और स्वदेशी उसका माध्यम बना था, खादी उसका नेतृत्वकर्ता बना था। आज भी खादी स्वदेशी का प्रतीक बनकर के उभरा है। ये रोजगार का भी माध्यम बनता है, स्वदेशी का भी माध्यम बनता है और स्वावलंबन का भी माध्यम बनता है। देश की आजादी के दौरान स्वदेशी, स्वच्छता और स्वावलंबन का ये मंत्र भारत की आजादी का मंत्र बन गया और देखते ही देखते यह देश 15 अगस्त 1947 को स्वतंत्र होता है। आज जब उनकी पावन जयंती पर हम सब यहां पर एकत्र हुए हैं, मैं इस अवसर पर राष्ट्रपिता महात्मा गांधी की स्मृतियों को नमन करते हुए उन्हें विनम्र श्रद्धांजलि अर्पित करता हूं। इस अवसर पर प्रखर गांधीवादी राष्ट्रपिता महात्मा गांधी के अनन्य अनुयायी देश के द्वितीय प्रधानमंत्री श्री लाल बहादुर शास्त्री जी का स्मरण भी हम सब के लिए प्रासंगिक हो जाता है। वे देश की आजादी के आंदोलन के एक प्रखर सिपाही के रूप में कार्य कर रहे थे। उस समय Congress के मंच का उन्होंने उपयोग किया, उस आंदोलन के साथ जुड़े रहे। स्वतंत्र भारत में अनेक दायित्वों का निर्वहन किया, केंद्रीय मंत्री के रूप में, केंद्रीय गृह मंत्री के रूप में और फिर देश के द्वितीय प्रधानमंत्री के रूप में। वे बापू के अनन्य अनुयायी थे, तो स्वाभाविक रूप से आचार और विचार में बेहतर समन्वय, आत्मनिर्भरता के लक्ष्य को कैसे भारत प्राप्त कर सकता है, इसके लिए उन्होंने जो आह्वान उस समय किया था जब देश खाद्यान्न संकट से जूझ रहा था। खाद्यान्न के लिए हमें अमेरिका पर और दुनिया के तमाम देशों पर निर्भर रहना पड़ता था। उनके आह्वान के परिणाम स्वरूप आज भारत खाद्यान्न सरप्लस के लक्ष्य को प्राप्त कर चुका है और न केवल अपने देश के 140 करोड़ लोगों का पेट भर रहा है, बल्कि भारत दुनिया के तमाम देशों को खाद्यान्न आज निर्यात भी कर रहा है। याद करिए, एक समय था जब भारत 30 करोड़ लोगों को भोजन नहीं दे पाता था, इतना पैदा नहीं होता था, और आज ये नया भारत है, 80 करोड़ लोगों को फ्री में राशन की सुविधा का लाभ भी प्रदान कर रहा है।
खाद्यान्न आत्मनिर्भरता का यह मंत्र स्वर्गीय लाल बहादुर शास्त्री जी के द्वारा दिया गया मंत्र है। एक तरफ देश को आत्मनिर्भर बनाना है और दूसरी ओर 1965 में जब भारत पर युद्ध थोपा गया, उस युद्ध का मुकाबला और उस युद्ध का युद्ध का जवाब कैसे दिया जाना है, देश के दुश्मन को उसका जवाब किस रूप में दिया जाना है, यह भी 1965 में दुश्मन देश पाकिस्तान को मात देकर के भारत के शौर्य और पराक्रम का लोहा लाल बहादुर शास्त्री जी ने उस समय मनवाया था। बहनों और भाइयों, आज इन दो महापुरुषों की पावन जयंती है। इस अवसर पर स्वर्गीय लाल बहादुर शास्त्री जी की स्मृतियों को नमन करते हुए, देश के लिए उनकी सेवाओं का स्मरण करते हुए मैं उन्हें विनम्र श्रद्धांजलि अर्पित करता हूं। यह हमारे लिए सौभाग्य की बात है कि प्रधानमंत्री जी के आह्वान पर भारतीय जनता पार्टी ने 17 सितंबर, जो इस विश्व के शिल्पी हैं, भगवान विश्वकर्मा की पावन जयंती से, जो सौभाग्य से प्रधानमंत्री मोदी जी का भी पावन जन्मदिन है, जो आधुनिक भारत के शिल्पी हैं, 2 अक्टूबर के SevaPakhwada के कार्यक्रम के साथ हम सबको जुड़ने का अवसर प्राप्त हुआ। इसमें अनेक कार्यक्रम इस दौरान संगठन और सरकार ने लिए। इन कार्यक्रमों की अलग-अलग श्रृंखला में 17 सितंबर से जो प्रारंभ हुआ, 25 सितंबर को अंत्योदय के प्रणेता पंडित दीनदयाल उपाध्याय जी की पावन जयंती, इस जयंती कार्यक्रम के साथ राष्ट्रीय स्वच्छता अभियान के कार्यक्रम के साथ हमें जुड़ने का अवसर प्राप्त हुआ। अन्य अनेक रचनात्मक कार्यक्रमों के साथ हमें जुड़ने का भी अवसर प्राप्त हुआ। और आज गांधी जयंती के अवसर पर स्वच्छता के एक बृहद कार्यक्रम के साथ प्रातःकालीन सत्र में हम सब सहभागी बने। और अब यहां पर जिस महत्वपूर्ण संगोष्ठी के साथ हम जुड़ने जा रहे हैं वह है power within the leadership, legacy of Narendra Modi. यह श्री आर बालासुब्रमण्यम के द्वारा एक लिखित पुस्तक है जो प्रधानमंत्री मोदी जी के संपूर्ण व्यक्तित्व को देश और दुनिया के सामने प्रस्तुत करती है। यह केवल एक पुस्तक नहीं है, बल्कि शून्य से शिखर तक की एक उस यात्रा का नाम है जिसे आज ये नया भारत न केवल देख रहा है बल्कि उसके अनुसार अपना जीवन जी भी रहा है। एक सक्षम और विजनरी लीडरशिप में, प्रधानमंत्री मोदी जी के विजनरी लीडरशिप में आज पूरे भारत को इस नए भारत का दर्शन हो रहा है और इसीलिए नए भारत के शिल्पी के रूप में प्रधानमंत्री मोदी जी को हम सब देख रहे हैं। यह सेवा के से संकल्प की जिस यात्रा को लेकर के आगे बढ़े हैं, वह समृद्धि की एक नई ऊंचाई तक पहुंचाने के लिए, विकसित भारत की संकल्पना को आगे बढ़ाने के लिए किए गए प्रयासों का प्रतिफल इस पुस्तक के माध्यम से श्री आर बालासुब्रमण्यम ने पूरे देश और पूरी दुनिया के सामने रखने का प्रयास किया है। आपने देखा होगा, दुनिया के अंदर जितने भी बड़े देश और विकसित देश हैं, वे अचानक विकसित नहीं हुए। उन्होंने बड़े विजन के साथ काम किया, बड़े लक्ष्य के साथ काम किया, पूरे देशवासियों के सामने एक विजन दिया। और यह हमारा सौभाग्य है, जब ये देश अपनी आजादी का अमृत महोत्सव मना रहा था तो प्रधानमंत्री मोदी जी ने भी पूरे भारतवासियों के सामने एक बड़े विजन के रूप में आगामी 25 वर्ष का एक रोड मैप विकसित भारत के रूप में हम सबके सामने दिया है। 2047 में भारत को विकसित भारत के रूप में प्रस्तुत करना है और इसके रास्ते भी बताए। विकसित भारत कैसे बनेगा, इसके लिए उन्होंने पंच प्रण की बात कही, यानी रास्ता भी बताया, केवल ये लक्ष्य नहीं दिया बल्कि उस लक्ष्य तक पहुंचने के लिए रास्ते भी बताए। तो यह एक विजनरी नेतृत्व का गुण होता है जो प्रधानमंत्री मोदी जी ने हम सबको दिया और इसके लिए उन्होंने अपने इस 10 वर्ष के कार्यकाल के दौरान भारत को जो दिया, make in India, digital India, Atmanirbhar Bharat, vocal for local, ये सभी स्लोगन के साथ उसको जमीनी धरातल पर उतारने का कार्य भी उन्होंने किया है। तो इसके अनुरूप इंफ्रास्ट्रक्चर भारत के पास हो, world class highway, 2 lane के ही नहीं, 4 लेन के नहीं, बल्कि 12 लेन और 14 लेन के highway, rapid rail, high speed train, train, bullet train, air and water connectivity और न केवल स्पेस में अब भारत दुनिया को भी लीड करेगा, यह भी आपने चंद्रयान की सफलता के माध्यम से देखा होगा। जहां कोई नहीं पहुंच पाया वहां भारत का चंद्रयान पहुंचा है, यह भी पूरे देश ने देखा है। समावेशी विकास और कल्याणकारी योजनाओं को हम सब ने अनुभव किया है और उससे भारतवासी किसी न किसी रूप में लाभान्वित हुए हैं। याद करिए भारत की ऋषि परंपरा की देन क्या रही है। सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे सन्तु निरामया। यही तो रहा है, सबके सुख की कामना, सबके आरोग्यता की कामना। और मोदी जी ने 2014 में कौन सा मंत्र दिया था? सबका साथ सबका विकास। ये सबका साथ सबका विकास केवल एक स्लोगन नहीं, बल्कि भारत की जनता इसके अनुरूप जीवन यापन भी करेगी। इसके लिए जब इस सदी की सबसे बड़ी महामारी आई, 80 करोड़ लोगों को फ्री में राशन की सुविधा का लाभ, हर भारतवासी को। संकट के समय में नेतृत्व का गुण क्या? नेतृत्व वह नहीं होता है जो संकट आते ही प्लान कर ले। नेतृत्व वह होता है जो संकट आते ही डट करके संकट का मुकाबला करने के लिए अपने आप को तैयार कर सके और फिर उससे अपनी जनता का उद्धार का मार्ग प्रशस्त कर सके। उस समय प्रधानमंत्री मोदी जी ने देखा बड़ी मात्रा में लोगों की जो प्रतिदिन कमाने वाला एक बड़ा तबका है, श्रमिक वर्ग है, प्रतिदिन कार्य करने वाला तबका है, कामगार है, हस्तशिल्पी है, कारीगर है, इन सब के रोजगार पर बुरा असर पड़ा है। तो उन्होंने कहा कि फ्री में राशन की सुविधा का लाभ हम देंगे। 80 करोड़ लोग आज भी फ्री में राशन की सुविधा का लाभ देश में प्राप्त कर रहे हैं। आपने देखा होगा स्वच्छ भारत मिशन में 12 करोड़ परिवारों के पास अपने शौचालय बन गए। 10 करोड़ गरीबों के घर में उज्ज्वला योजना की रसोई गैस के सिलेंडर भी पहुंच गए। 12 करोड़ अन्नदाता किसान जो चौदह के जो 2014 के पहले आत्महत्या कर रहा था, आज उसके घर में प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि का लाभ प्राप्त हो गया। आप याद करिए, 4 करोड़ से अधिक गरीबों के घर एक एक उन्हें पीएम आवास की योजना का लाभ मिल प्राप्त हो गया। यह जो एक समावेशी विकास है, बिना भेदभाव के, चेहरा नहीं देखा, जाति नहीं देखी, क्षेत्र नहीं देखा, भाषा नहीं देखी, भाव एक ही था, सबका साथ और सबके विकास का। विकास सबका, सुरक्षा सबको, सम्मान सबको।
लेकिन भारत के अंदर तुष्टीकरण की नीति पर चल करके नहीं, बल्कि उसकी गरीबी, उसकी लाचारी, इसको ध्यान में रख करके इन योजनाओं का लाभ हम उन लोगों को देंगे। और इन योजनाओं ने दुनिया के अंदर भारत की छवि को ईज ऑफ लिविंग के रूप में एक बेहतरीन प्रयास करने वाले देश के रूप में प्रस्तुत किया। बहनों और भाइयों, एक निर्णायक शासन के रूप में भी उन्होंने अपने आप को साबित किया इन 10 वर्षों में। आपने देखा होगा, कोरोना जैसी महामारी के दौरान हो या दुश्मन देश के द्वारा की जाने वाली किसी भी शरारत का जवाब देने का कार्य, कोरोना एक आपदा थी, दुनिया पस्त थी उसके सामने, लेकिन तब भी मोदी जी के नेतृत्व में भारत खड़ा हो रहा था। क्या निर्णय होना है? उन्होंने उस समय 4 मंत्र दिए थे, 4 टीका, ट्रेस, टेस्ट, ट्रीट एंड टीका। पहले ट्रेस करो, इसके लिए डोर टू डोर जाकर के कोरोना महामारी के कोई भी पेशेंट हो, बिना भेदभाव के उसको उपचार की सुविधा दो, नहीं तो उसको हॉस्पिटल सरकारी एंबुलेंस से पहुंचाओ। Test free, test free, test का कोई पैसा किसी से नहीं लिया गया। ट्रीट यानी उपचार फ्री और टीका भी फ्री। अकेले भारत है जिसने ये 4 टी को फ्री में भारतवासियों को उपलब्ध कराया और भारतवासियों के जीवन को सुरक्षित किया। गरीब को जिनका रोजगार छिन गया था उनके लिए भी अलग से व्यवस्था दी, हर प्रकार का हर संभव मदद किया और उन्हें मजबूती के साथ आगे बढ़ाने का काम भी किया गया। दूसरी तरफ अगर पाकिस्तान ने जरूरत की या दुश्मन देश ने जरूरत की तो 2016 में सर्जिकल स्ट्राइक और बालाकोट में एयर स्ट्राइक करने में भी कभी पीछे नहीं हटे। एक राष्ट्रवादी अपील, एक राष्ट्रवादी अपील के रूप में उन्होंने जाति, मत और मजहब के आधार पर नहीं, क्षेत्र और भाषा के आधार पर भारतीय समाज को नहीं बांटा। एक राष्ट्रवादी अपील किस रूप में होनी चाहिए? यह व्यक्ति को केंद्रित करते हुए होनी चाहिए, उनके राष्ट्र के प्रति योगदान को ध्यान में रख करके की जानी चाहिए। देश और धर्म के लिए जिन्होंने योगदान किया, अगर आपने देखा होगा कि उन्होंने एक बात जरूर की कि हमारे लिए राष्ट्र निर्माण सिर्फ एक कर्तव्य नहीं, यह एक दिव्य जिम्मेदारी है।
और उस जिम्मेदारी का निर्वहन किस रूप में आपने होते हुए देखा है, विपरीत परिस्थितियों में भी, चाहे वह सिखों की आस्था से जुड़े हुए करतारपुर कॉरिडोर का मामला हो या बाल दिवस का वास्तविक स्वरूप क्या होना चाहिए, इसमें गुरु गोविंद सिंह जी महाराज के चार चार साहबजादों की स्मृति को ही बाल दिवस के रूप में मान्यता मिलनी चाहिए। यह भी प्रधानमंत्री मोदी जी ने देकर के एक भारत श्रेष्ठ भारत के परंपरा को आगे बढ़ाने का काम किया। तो भारत की ऋषि परंपरा को, योग भारत की ऋषि परंपरा का प्रसाद है। विश्व योग दिवस 21 जून की तिथि दुनिया के लगभग पौने 200 देशों को योग के साथ जोड़ करके, भारत की योग परंपरा के साथ जोड़ करके हमेशा के लिए प्राकृतिक रूप से उसको पेटेंट करा दिया कि योग भारत के साथ है, भारत का नाम है, कोई दुनिया की कोई ताकत इसको अपने नाम से नहीं कर सकती है। भारत के अंदर कुंभ जैसे पर्वों को, प्रयागराज कुंभ 2019 में दिव्य और भव्य कुंभ के आयोजन के साथ हमें जोड़ने का अवसर प्राप्त हुआ था, लेकिन दुनिया ने उसको मान्यता नहीं दी थी। यूनेस्को की अमूर्त सांस्कृतिक धरोहर के रूप में कुंभ को मान्यता प्राप्त हो, यह भी प्रधानमंत्री मोदी जी के प्रयास से संभव हो पाया। बहनों और भाइयों, भारतीय जनता पार्टी, भारतीय जनता पार्टी केवल एक सत्ता प्राप्त करने वाली पार्टी न बने, बल्कि भारतीय जनता पार्टी भारत ही नहीं बल्कि दुनिया का सबसे बड़ा राजनीतिक दल के रूप में दुनिया के सामने आए। क्योंकि भारत अगर दुनिया का सबसे बड़ा लोकतंत्र है तो भारत का वास्तविक प्रतिनिधित्व करने वाली सबसे बड़े लोकतंत्र की सबसे बड़ी पार्टी को दुनिया के सबसे बड़ी पार्टी के रूप में गौरव प्राप्त हो, यह भी प्रधानमंत्री मोदी जी के नेतृत्व में, उनके विजनरी लीडरशिप में यह संभव हो पाया। एक तरफ भारतीय जनता पार्टी को दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी के रूप में स्थापित करना है, दूसरा अगर कभी किसी आपदा या किसी चुनौती का से देश घिर गया हो तो उस समय संगठन एक ओर रखते हुए जनता जनार्दन की सेवा के लिए कार्य करना है, सेवा ही संगठन है। इस मूल मंत्र को ध्यान में रख करके उनका जो आह्वान उन्होंने उस समय भारतीय जनता पार्टी के लिए कोरोना कालखंड में किया था, जिसमें भारतीय जनता पार्टी के लाखों लाख कार्यकर्ता जनता जनार्दन की सेवा के लिए लग गए थे और परिणाम हमारे सामने कोविड जैसे प्रबंधन को सफलतापूर्वक आगे बढ़ाने में दुनिया के सामने भारत ने एक बेहतरीन मॉडल प्रस्तुत किया। भारतीय जनता पार्टी के लिए उन क्षेत्रों में अपनी पहुंच बनाना जहां उसके लिए कठिन था, आप याद करिए नॉर्थ ईस्ट के स्टेट्स क्या स्थिति थी, त्रिपुरा में, असम में, और ये आप सबके लिए सौभाग्य की बात होनी चाहिए कि असम में जब भारतीय जनता पार्टी पहली बार सरकार बनाई तो आपके बीच से ही किसी एक कार्यकर्ता को वहां भेज करके प्रभारी के रूप में भेजा गया, और प्रभारी और कोई नहीं, डॉक्टर महेंद्र सिंह थे। असम के प्रभारी के रूप में इन्होंने उस समय काम किया और भारतीय जनता पार्टी की आज सफलतापूर्वक पिछले 10-12 वर्षों से वहां सरकार चल रही है। त्रिपुरा में भारतीय जनता पार्टी की सरकार बने तब भी डॉक्टर महेंद्र सिंह वहां थे। मणिपुर में भारतीय जनता पार्टी की सरकार बने, अरुणाचल में भारतीय जनता पार्टी की सरकार बने, मेघालय भारतीय जनता पार्टी की और नागालैंड में भी भारतीय जनता पार्टी के सहयोग से सरकार चल रही है, आज भी चल रही है। बहनों और भाइयों, ये वे क्षेत्र थे जहां पर भारतीय जनता पार्टी के बारे में क्या, भारत के बारे में भी लोगों के मन में एक संशय होता था, उनमें एक अलगाव का भाव वहां देखने को मिलता था, क्योंकि Congress ने और उस समय की पहले की 2014 के पहले की सरकारों ने कभी जोड़ने का प्रयास नहीं किया, आत्मीयता का भाव पैदा करने का। लेकिन प्रधानमंत्री मोदी ने लुक ईस्ट पॉलिसी के तहत नॉर्थ ईस्ट को जिस भाव के साथ जोड़ा, आज परिणाम है नॉर्थ ईस्ट भारत के साथ जुड़ करके विकास की मुख्य धारा के साथ जुड़ा है, उग्रवाद से मुक्त हुआ है और भारत की एकता और अखंडता को मजबूती प्रदान किया गया। आज वो सांस्कृतिक रूप से भी और राजनीतिक रूप से भी भारत के साथ जुड़ करके गौरव की अनुभूति करता है। यही नहीं, उड़ीसा में भारतीय जनता पार्टी की सरकार, पश्चिमी बंगाल में भारतीय जनता पार्टी प्रमुख विपक्षी दल है और भारतीय जनता पार्टी वहां मजबूती के साथ आज भी वहां पर वहां की जनता की आवाज बनकर के आगे बढ़ी है। देश के बड़े क्षेत्र में आज भारतीय जनता पार्टी की राज्य सरकारें काम कर रही हैं और मोदी जी ने तब यह कहा था कि हमारे लिए जीत छोटी हो या बड़ी हो, या देश के हित के लिए भारतीय जनता पार्टी की जीत आवश्यक है और उस अभियान के साथ भारतीय जनता पार्टी लगातार कार्य कर रही है। बहनों और भाइयों, आज का वैश्विक ध्रुवीकरण, एक समय था जब दो ध्रुवीय विश्व व्यवस्था बन चुकी थी। एक ध्रुव का नेतृत्व अमेरिका करता था, एक का रूस करता था, सोवियत संघ करता था।
धीरे धीरे करके व्यवस्था एक तरफा होती गई, लेकिन आज वैश्विक व्यवस्था का ध्रुवीकरण भारत के बगैर संभव नहीं है। भारत जो चाहेगा वही होगा, भारत दुनिया के अंदर जो चाहेगा वही होगा, और भारत ने करके दिखाया है। चाहे जी ट्वेंटी के सफलतापूर्वक समिट, अब तक के जी ट्वेंटी से जुड़े हुए अनेक कार्यक्रमों के साथ मुझे UTTAR PRADESH के अंदर जुड़ने का अवसर प्राप्त हुआ, और मैं कह सकता हूं इन कार्यक्रमों के माध्यम से हम आज इस बात को कह सकते हैं, ये जो कार्यक्रम भारत के अंदर जी ट्वेंटी के हुए उनमें से अनेक कार्यक्रमों के साथ मुझे और समिट के समारोह के अवसर पर भी मुझे दिल्ली के कार्यक्रम में भाग लेने का अवसर प्राप्त हुआ। दुनिया के राष्ट्राध्यक्ष आए थे, अलग अलग कार्यक्रमों में अलग अलग तबके से जुड़े हुए महानुभाव आए थे, और जब उनके साथ हम संवाद करते थे, बातचीत करते थे, तो कहते थे साहब जितना सफलतापूर्वक भारत के अंदर ये कार्यक्रम हो रहे हैं, इससे पहले कि किसी भी जी ट्वेंटी समिट में इतने प्रकार के इस प्रकार के कार्यक्रम नहीं हुए। जी ट्वेंटी समिट दुनिया के उन देशों का ये ऑर्गेनाइजेशन है जी ट्वेंटी, जिनका दुनिया के छियासी फीसदी संसाधनों पर अधिकार है। ये बीसवें देश हैं जिनका दुनिया के नब्बे फीसदी जीडीपी पर जिनका अधिकार है, जिनके जो पावर सेंटर हैं दुनिया के, उन देशों के प्रतिनिधियों की उपस्थिति में सफलतापूर्वक जी ट्वेंटी का समिट भारत में संपन्न होना यह भारत की एक नई वैश्विक ताकत का एहसास कराता है। ब्रिक्स समिट हो या अभी आपने देखा होगा कि कैसे प्रधानमंत्री मोदी जी के नेतृत्व में ब्रिक्स हो या क्वाड जैसे मंचों पर प्रधानमंत्री मोदी जी की उपस्थिति और दुनिया को भारत के बगैर भारत दुनिया का आज कोई भी ध्रुवीकरण नहीं हो सकता है, वह उन्होंने करके दिखाया है कि कैसे पूरी दुनिया को एकजुट करना है। जहां वैश्विक मंच पर भारत की धमक आज देखने को मिल रही है, दमदार उपस्थिति भारत की देखने को मिल रही है, वहीं जनता जनार्दन के साथ कनेक्ट भी प्रधानमंत्री मोदी जी का उतना ही सशक्त भी है। आपने देखा होगा कोई भी कार्यक्रम बन चलता है बिना जन सहभागिता के साथ नहीं होना है। कार्यक्रम जन सहभागिता के साथ, स्वच्छ भारत मिशन में एक एक जनता जनार्दन को जोड़ दिया, स्वच्छाग्रहियों को जोड़ दिया, प्रत्येक तबके को जोड़ दिया। हर कार्यक्रम देश के नाम, लेकिन उसमें जनता जनार्दन की सहभागिता भी हो।
उनके साथ अलग-अलग कार्यक्रमों के साथ जुड़ाव भी इस कार्यक्रम का हिस्सा है। या मन की बात का कार्यक्रम आपने देखा होगा, मन के कार्यक्रम के माध्यम से प्रधानमंत्री मोदी जी ने उन ज्वलंत समस्याओं को उठाने का काम किया जो आम जन से जुड़े हुए हैं। या पद्म पुरस्कार उस तबके को मिलना है जो अब तक इससे अछूते थे, जिन्होंने विशिष्ट किया है, लेकिन नाम अपने काम के लिए नाम नहीं चाहिए था, उन्हें ढूंढ निकाल करके उन्हें सम्मानित करके पद्म पुरस्कार भी उपलब्ध करवाने के काम किए गए। यह भी देखने को मिला है। और व्यक्तिगत जीवन में भी उनका जो अनुशासन रहा है वह हम उनकी सादगी और प्रधानमंत्री मोदी जी के पूरे जीवन से देख सकते हैं। आपने देखा होगा एक सामान्य नागरिक के रूप में, एक सामान्य कार्यकर्ता के रूप में उन्होंने शून्य से यात्रा प्रारंभ की, अपनी कर्मठता से, विचार परिवार से मिले हुए अनुशासन से, पारिवारिक संस्कारों से आगे बढ़ते हुए हर काम देश के नाम इस लक्ष्य को लेकर के जब उन्होंने जीवन आगे बढ़ाया, आज वह दुनिया के सबसे बड़े लोकतंत्र के संवैधानिक प्रमुख के रूप में, भारत के यशस्वी प्रधानमंत्री के रूप में हम सबका गौरव बढ़ा रहे हैं, हम सबका नेतृत्व कर रहे हैं। आर बाला सुब्रमण्यम के द्वारा लिखित पुस्तक इन सभी बातों का उल्लेख करते हुए एक विस्तृत रूपरेखा देशवासियों के सामने, दुनिया के सामने प्रस्तुत करती है। निश्चित ही इस पुस्तक को हम लोगों को, प्रत्येक व्यक्ति को अवलोकन करना चाहिए, उसको देखना चाहिए। यह पुस्तक आप सबके लिए सुलभ हो सकेगी। इस व्यवस्था के साथ मैं आज के इस अवसर पर एक बार फिर से राष्ट्रपिता महात्मा गांधी जी को, देश के द्वितीय प्रधानमंत्री से लाल बहादुर शास्त्री जी को, उनकी स्मृतियों को नमन करते हुए विनम्र श्रद्धांजलि अर्पित करता हूं। आयोजकों को आयोजन के लिए, SevaPakhwada के इस कार्यक्रम के लिए हृदय से धन्यवाद देते हुए अपनी वाणी को विराम देता हूं। धन्यवाद, जय हिंद।
फिलहाल रुकते हैं ब्रेक के लिए, बने रहिए Bharat Samachar के साथ।